हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ अन्नपूर्णा और आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज हम बनाएंगे ज्वारी की रोटी, जो बहुत ही ज़्यादा नर्म है, मुलायम है और साथ ही बनाना बहुत ज़्यादा आसान। तो ऐसे नर्म मुलायम टेस्टी ज्वारी की रोटी के लिए मैंने लिया है ज्वारी का आटा। ये है ज्वारी, ये इजीली मार्केट में अवेलेबल होते हैं। मैंने इसका आटा घर में ही बना लिया है, आप मार्केट से आटा भी परचेस कर सकते हैं। तो ये है एक कप ज्वारी का आटा, पानी, थोड़ा सा नमक और घी। घी कम्प्लीटली ऑप्शनल है। सबसे पहले मैं आटे को एक प्लेट में ले रही हूँ और अभी मैंने एक पैन रखा है और उसी कप से जिससे मैंने ज्वारी का आटा लिया उससे मैं एक कप पानी ले रही हूँ। पानी में जैसे बॉईल आया, अब मैं इसमें डाल रही हूँ वन फोर टी स्पून नमक और वन फोर टी स्पून घी डाल रही हूँ। आप चाहो तो ऑयल भी डाल सकते हो या कम्प्लीटली ये स्किप भी कर सकते हो। अभी मैं इसमें डाल रही हूँ आटा। आटा डालकर इसे हमें लगातार अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करके अभी गैस का फ्लेम हम लोग ऑफ कर देंगे। ऑफ करके आटे को अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करके अब इसे हम लोग ढक के रख देंगे तब तक जब तक कि आटा नॉर्मल टेम्परेचर में ना आ जाए, मतलब हम उसको हाथ से हैंडल ना कर पाए। अब आटा थोड़ा सा गर्म है, मतलब बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं है, बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं है। अगर आप हैंडल नहीं कर पा रहे हो तो हाथ को थोड़ा सा गीला करके इसका एकदम नर्म आटा बनाना है। हमें एक कप आटे के लिए बराबर एक कप पानी लिया था और उतना ही सफिशिएंट है, उससे ज़्यादा पानी नहीं लगता। अगर उससे ज़्यादा पानी डालोगे तो आटा एकदम गीला बनेगा, रोटी अच्छे से नहीं बनेंगे। अब आटा एकदम नरम बन गया है। अब मैं इसको रख रही हूँ साइड में। साइड में रख के मैं छोटा सा एक आटे का लोई लेकर इसका मैं बॉल बना रही हूँ। बॉल बना के थोड़ा थोड़ा आटा डालकर अब हम इसका पतला रोटी बनाएंगे। आटा बनाते समय हमें ध्यान देना है कि पानी ना ही ज़्यादा यूज़ करना ना ही कम, बराबर एक कप या आप कप लो, कटोरी लो, जो भी लो, जितना भी आप आटा ले रहे हो सेम उसी कप या कटोरी से हम लोग पानी भी लेंगे। अभी मैंने इसको अच्छे से बेल के पतला रोटी बनाया। आप देख सकते हैं मेरे को रोटी बेलने में बिल्कुल भी परेशानी नहीं हुई क्योंकि हमारा जो आटा है वो एकदम परफेक्ट बना था। अब रोटी बन के रेडी है। रोटी एकदम पतली बनी है, जैसे हम लोग गेहूं का आटे का रोटी बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही बन के रेडी है। अभी मैं तवा गर्म होने रख दी हूँ। तवे के ऊपर मैं डाल रही हूँ रोटी को। रोटी डालकर ऊपर नीचे पलटते हुए इसे अच्छे से हमें सेकना है। आप देख सकते हैं रोटी ऑटोमेटिक फूल रही है। अब इसे इस तरीके से प्रेस करते हुए, दबाते हुए हम लोग इसको ऊपर नीचे पलटते हुए अच्छे से सेक लेंगे। आप चाहो तो गैस के ऊपर डालकर जैसे फुलके को सेकते आप वैसे भी सेक सकते हो। ज्वारी का जो आटा है उसकी काफ़ी ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट है। इसमें काफ़ी ज़्यादा प्रोटीन है, फाइबर है, इससे हमारा मेटाबॉलिज्म बहुत अच्छा रहता है। वेट लॉस में तो ये बेस्ट है, जिसको वेट लॉस करना है उसके लिए ये बहुत अच्छा ऑप्शन है।
जो डायबिटिक पेशेंट है उसके लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है क्योंकि ये ग्लूटेन फ्री होता है। अब ये रोटी को मैंने ऊपर नीचे पलटते हुए अच्छे से सेक लिया है, मैं इसको निकाल रही हूँ। निकाल कर मैं आपको एक और रोटी बना के दिखा रही हूँ। अगर आपको उस तरीके से बनाने में प्रॉब्लम होती है तो आप एक कॉटन का कपड़ा लेना, कॉटन का नैपकिन लेकर थोड़ा सा आटा लेकर उसका हम लोग फिर से बॉल बनाएंगे। बॉल बनाकर थोड़ा सा आटा छिड़क कर इसको भी हम लोग सेम उसी तरीके से बेलते हुए बनाएंगे। ऐसे बेलने से भी रोटी बहुत आसानी से बनती है, बहुत अच्छे से बनती है। अगर आपको वैसे बनाने में प्रॉब्लम हो रही है तो आप ये वाला मेथड भी यूज़ कर सकते हो। आप कॉटन के नैपकिन की जगह बटर पेपर का भी यूज़ कर सकते हो, सिल्वर फॉइल का भी यूज़ कर सकते हो, या पॉलीथीन जो शीट होती है आप उसका भी यूज़ कर सकते हो। अब आप देख सकते हो रोटी बनाने में बिल्कुल भी परेशानी नहीं हो रही है, बहुत अच्छे से रोटी बन के रेडी है और बहुत ही ज़्यादा पतली भी बनी है, जैसे गेहूं की रोटी होती है। आप देख सकते हैं कितनी पतली ये रोटी बन के रेडी है। अब मैं इसे निकाल रही हूँ। निकाल कर अब मैं इसको भी डाल रही हूँ तवे के ऊपर। तवे के ऊपर डालकर ऊपर नीचे पलटते हुए इसको भी मैं अच्छे से सेक लूँगी। ज्वारी की रोटी बनाते समय हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। इसका आटा गूंथने के तुरंत बाद हमें रोटी बनाना है। अगर हम लोग ज़्यादा देर रखेंगे तो आटे में नमी आ जाएगा, मॉइस्चर आएगा और आटा गीला हो जाएगा और रोटी बनाने में परेशानी होगी। और ये रोटी भी अभी बन गई है, मैं इसे भी निकाल रही हूँ। इसे निकाल कर आप इसे किसी भी सब्जी के साथ सर्व कर सकते हैं। सभी के साथ इसका कॉम्बिनेशन परफेक्ट लगता है। अब आप भी ये रोटी ज़रूर बनाइए और आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, share और subscribe ज़रूर करें। Thank you.